Hello dear students, आज हम करेंगे lesson number 3 अनू और परमाण mo genes and molecules में NCRD जो हमारे question अंसर होते हैं TexNo il question बोलते हैं या पाथ़ा पुठर के प्र Nvidia के question अंसर होते हैं और ये question बड़िया important होते हैं यहां से इह हमारे quiz type question होते हैं multiple choice question होते हैं स्टाप सेलेक्सिन जो एक्जाम होते हैं जो और कम्पटेटिव इस के एक्जाम होते हैं या किसी भी बॉट का स्टेट बोड का सी बी सी क tenure की ऑपने से हैं ध्यांसे समझेज़ा तो क्वेस्ट नंबरं पर चलते हैं आया हम रजेंदर कुमारोय अपका अपना चैनल्ट है एक अभीकिरिया में 5.3 ग्राम सोडियम कार्बनेट और 6.0 ग्राम एथनोईक अमल अभीक्रित होते हैं और 2.2 ग्राम कार्बन डायकसाइड और 8.2 ग्राम सोडियम एथनोईट और 0.9 ग्राम जल उत्पाद गे रूप में प्राप्त होते हैं इस अभिकिरिया दवारा दिखाईए कि यह परिक्षन दर्यमान स्रक्षन के अनुसार होता है तो दर्यमान स्रक्षन का नियम क्या कहते हैं जो टोटल हमारा दर्यमान दाता है वो सनक्षित रहता है मतलब दर्यमान स्रक्षन के नियम के अनुसार किसी रहसाइनिक अभिकिरिया में दर्वेमान का ने तो इसरेजन होता है और ने ही विनास होता है इसको वोते हैं दर्वेमान स्रक्षन का नियम तो इस रूप में इसको हमें दिखाना है अब यदि guidingists में हमारी क्या बंती है सोडियम कार्बोनेट प्लस एथनोईक अमल दोनों को मिलाने से बना क्या हमारे पाद जो उत्पाद के रूप में है सोडियम एथनोईट और कारबन डाइकशाइड और जल ये तीन चीजे हमारी बनती है तो जो हमारा दर्वमान श्रक्षन का नियम क्या कहता है भी जितना दर्वमान अभिकिरिया से पहले था मतलो जितना दर्वमान यहां था उतना ही दर्वमान कहां पर होगा यहां पर होगा जो टोटल यह बनता है जो हमारी बनती है, right hand side का जो दर्वमान होगा, वो किसके ब्राबर होगा, left hand side का दर्वमान होगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम निकालेंगे, जो दर्वमान होता है, पहले हम देखिए क्या है, हमारे पास left hand side का दर्वमान निकालेंगे फिर निकालेंगे टोटल राइट एंड साइड का द्रमान यानिके लाइट एंड साइड और राइट एंड साइड दोनों का द्रमान निकालेंगे दोनों सेम आने चाहिए कहने का मतलुक है जो हमारी लेफ्ट एंड साइड है वो उसकी यह होते हैं अभीकारक यह नहीं के रियक्ट एंड होते हैं और जो राइट एंड साइड होती है उसको बोलते हैं उत्पाद उसको क्या बलते हैं उत्पाद जिनके अभिकार्पों का कुल दर्मान बराबर होना चीए उत्पादों का कुल दर्मान तो चली शुरू करते हैं हमारे पास यह equation दिये गई है तो फर्मुला यह रहेगा प्रतिकारक या अभिकारक क्या है हमारे पास sodium carbonate प्लस एथोनोई का मल और प्रतिफल का है हमारे पास sodium एथोनोईट प्लस carbon dioxide और जल तो यह अगी तो इसका हम दो यह द्रमान निकालेंगे फिर दूसरी साइड का द्रमान निकालेंगे अगर वो दोनों ब्राबर आते हैं तो इसका हम दो द्रमान स्रक्शन का नियम काम किया है तो पहले लगाते हैं अभिकार के रूप में अभिकार का मतल जो हमारी left hand side है उसमें लगाते हैं तो sodium carbonate का द्रमान हमारा आता है 5.3 ग्राम यह आप table से देख सकते हैं जो हमारे table होती है और question में भी दिया गया है हमारे पास और 6 ग्राम दिया गया हमारे पास किसका पास 11.3 ग्राम हो दाएगा ठीक है तो देखिए हमारे पास यह question में दिया गया है यह सारे का सारी value देगे है यहां से question से note करेंगे 5.3 ग्राम और 6 ग्राम मिलाएंगे तो यह total कितना है हमारे पास 11.3 ग्राम और इसी से अब फिर हमारा क्या बन गया ध्यान से देखिए 2.2 carbon बंडा एक्साइड 8.2 sodium और 0.9 जल उत्पाद के रूप में बनते हैं यदि हम 2.2 प्लस में 8.2 और प्लस में 0.9 करते हैं तो इन तीनों का जो जोड होता है योग होता है डिसन होता है वो भी हमारा कितना बनता है 11.3 बनता है इसका मतलब क्या हुआ हुआ क्योंकि अभिकार का कूल दर्यामान किसके बराबर आते हैं जो उत्पादों का कूल दर्यामान होता है तो इसलिए हम कहेंगे यहां पर जो दर्यामान इस्रक्शन का नियम है वो लागू हो गया है मतलब दर्यामान नहीं तो नहीं स्रेजन हुआ है तो यह था हमारे पास question number first यहां पर 11 है क्योंकि दर्यामान स्रेक्शन का नियम कहता है किसी रसाइनी का भी केरे में दर्यामान का ने तो स्रेजन किया जा सकता है और नहीं विनास किया जाता है question number two क्या कहता है hydrogen और oxygen दर्यामान के अनुसार एक पॉइंट एक अनुपात आठ में नोट कर लिजी बड़ा इंपोर हमारे पास का हता है है एच ही फार्मील ता है जल का तो इससे हैं पानी का निर्मान होता है सब्सक्राइब तो इसका मतलब होना तीन ग्राम हाइड्रोजन की है है hydrogen , स्थ पून रूप से श्योंक करने के लिए oxygen की कितनी ज्रूर्त हो गी तो इसका मतलब हम क्या करेंगे ओक्सिजन कितनी है यहाँ पे हमारे पास आठ है हाइड्रोजन कितनी है एक ओक्सिजन कितनी है आठ तो हमें तीन ग्राम हाइड्रोजन है दि हम इसको हाइड्रोजन को तीन से गुणा कर दें तो इसका मतलब oxygen को भी हमें 3 से गुणा करना पड़ेगा न तो ये कितने होगे 8 ती ये 24 तो इसका oxygen कितनी चाहिएगी 24 गराम की जुरूरत पड़ेगी 24 गराम की तो किस थरह से करेंगे 3 गराम hydrogen को जल बनाने के लिए जुरूरत होगी आठ गुणा में 3 चोविस ग्राम, हते तीन ग्राम को पून रूप से शोग करने के लिए हमें 24 ग्राम उक्सिजियन की जूर्ट पड़ाएगी, मतलब जितनी हमने उक्सिजिन बढ़ानी है, या जितनी हम हाईड्रोजन बढ़ाएंगे, उतनी ही गुणा में हमें जैसे मालों तीन गुणा हमें हाइडरोजन बढ़ा दी तो तीन गुणा उक्षिजन हमें बढ़ानी होगी अनुपात से हम रहा नाची यह तभी जाकरा मुस पर काम पर सकते हैं क्वेशन नमबर तीन डाल्टन के परमानों सिधानत का कौन सा अभिगरीत द्रमान स्रक्षन के नियम का परिमान है देकि डाल्टन के परमानों सिधानत का अभिगरीत यह हैं कि दिये गए तत्तों के सभी परमानों का द्रमान और रसानिक गुणदरम होते हैं प्रंतु भिन भिन तत्वों के प्रमानों के द्रमान और रसायने गुंड़न बिन बुनते हैं यह द्रमान स्रक्षन का नियम का प्रणाम है तो यहां से हल में आपके लिखेंगे प्रमानों एविभाज्य सुक्तम करन होते हैं कोशन नमबर चार क्या करता है डॉल्टन के प्रमानूं सिधान्त का कौन सा अभिग्रीट यानिके रूल नियम निश्चित अनुपात के नियम की व्याक्या करता है तिक जो डॉल्टन थे डॉल्टन के प्रमानूं का सिधान्त का अभिग्रीट किसी योगिक में प्रमानूं क की सापेक संख्या और प्रकार निशित होते हैं और इसी को बोलते हैं निशित अनुपात का नियम और यह इसी की व्याक्या करता है तो अंसर में क्या रहेगा किसी भी योगिक में प्रमानों की सापेक संख्या एवं प्रकार निशित होते हैं हमेशा प्रमानों की संख्या भी निशीत हैं और प्रकार भी निशीत हैं डाल्टन के प्रमानू का सिधानत एक यह भी गरित हैं जो निशीत अनुपात के नियम की विव्या क्या करता है question number 5 क्या कहता है प्रमानू द्रह्मान इकाई को परिभासित केजिए सिम्पल सी डेफिनेशन हमारी परमानू द्रह्मान सापेक्स परमानू द्रह्मान की इकाई को परमानू द्रह्मान इकाई कहा जाता है और अंग्रेजी के अक्सर यू से इसको निर्प्वित किया जाता है और कहीं बारा हम इसकी जो definition लेते हैं ये भी लेते हैं कार्बन बारा समस्तानी के एक पर्माणू द्रहमान के एक बटे बार्वें भाग को मानक पर्माणू द्रहमान इकाई के रूप में लेते हैं कार्बन बारा समस्तानी के एक पर्माणु दर्यमान के सापेक सभी तत्वों के पर्माणु दर्यमान प्राप्त किये जाते हैं कहने का मतल कहा है एक पर्माणु दर्यमान इकाई कार्बन बारा जो कार्बन का एक समस्तानी के बारवे बाग के बराबर होता है कि समस्तानी इक वारवें वाग के बढ़ाबर होता है और इसमें प्रमानु दिर्रमान का एक वारवा बाव हर रूब होता है उधानी करूप में य यदि अज्मान और आएक क्या है तो हैड्रोजनग के एक प्रमानु कार्बन बारां के प्रमानों के बारुए भाग से एक गुणा भारी है इसी प्रकार उक्षिजन की बात करें तो वो 16 गुणा भारी हो दाएगा नाइट्रोजन की बात करें तो वो 14 गुणा भारी हो दाएगा question number 6 क्या कहता है हमारे पास हमारे पास कुछ सुतर दिये गए है तो एक प्रमानु को आँखों के द्वारा देखना संभव क्यों नहीं है देखे प्रमानु का आखार बहुत छोटा होता है और इसको हम नंगी आखों से नहीं देख सकते हैं का कार इतना छोटा होता है कि इसकी त्रिजा को हम नैनो मेटर में मापते हैं ठीक है और एक नैनो मेटर में लगबग दस की सकती माइनस नो मेटर होते हैं दस की सकती माइनस नो मेटर होते हैं एक नैनो मेटर में तो इसका मतलब इतना छोटा साइज इतना छोटा साइज, यानि कि 10 की सक्ती माइनिस 9 मीटर होंगे, एक नैनो मीटर में, तो ये इतना छोटा साइज होता है, कि आधुनिक तक्निकों की साथा, से तत्तों की स्ताओं को, हम अवर्दित परतिविम्मों को दिखा सकते हैं, लेकिन हम उसको साफ साफ नहीं देख सक सकते हैं, जिस्तना से आजिए हम हाइडरोजन के प्रमाणों का अकार देखें, तो उसका जो अकार होता है, दस की सक्ती माइनिस 10 मीटर के ब्राबर होता है, तो इतनी छोटी चीज़ों को हम नहीं देख सकते हैं, हमारी आखों, शे जो की बिल्कुल संभव नहीं है, आप देखें, सूतर लिखना है, नमर एक, सोडियम ओक्षाइड का सूतर लिखना है, सोडियम ओक्षाइड का सूतर, देखें, सोडियम का फार्मुला क्या है, एन ए, ठीक है, और ऑक्षिजन का फार्मुला क्या है, मारे पास, ओ, सोडियम की से हो जगता कितनी है, आपने ग्या हमारे पास sodium oxide का formula इसी प्रकार हमारे पास aluminum coloride है aluminum को क्या लेखते हैं al और coloride को क्या लेखते है cl इस तरह से लिख दिजे दोनों को ठीक है और फिर लिखेंगे इस लिखता aluminum की से हो जखता हमारी कितने होती है 3 और chlorine की से हो कितने होती है एक फिर क्रोस मल्टिपलाई करके रिखते हैं किया करते हैं cross multiply तो यह बन जाएगा हमारे पास a l1 यहीं कि aluminum 1 और chlorine कितना हो जाएगा 3 तो formula हमारे पास क्या बनेगा हमारे पास बन जाएगा a l बन जाएगा हमारे पास al aluminum chlorine में कितना है थे c l3 aluminum trichloride इसको बोलते हैं इसी प्रकार हमारे पास क्या सोडियम सलफाइड है तो सोडियम का क्या होता है एन ए और सलफाइड का क्या होता है अब इसकी स्योंजक्ता देखेंगे तो स्योंजक्ता यह आप देखना चाहें तो स्योंजक्ता हमारी sodium की वह जगता कितनी होती है 1, और sulfur की वह जगता कितनी होती है 2, फिर क्रोस मिल्टिप्लाई sodium के साथ कितना आएगा 2, Na2 और sulfur के साथ कितना आएगा 1, तो यह बने गया sodium sulfide का formula इसी प्रकार magnesium hydroxide magnesium का क्या हता है Mg और hydroxide क्या हता है OH, ठीक है न तो मेंगनीसियम की हो जगता दो और हाइड्रोकसाईड की हो जगता एक तो क्या बन गया है em g देखे दो होते हैं era न यह दो तत्म हभश्ण रोकसाईंट ताब उनका עege सर्ट में लेखें तो इस तरह से हम लेकर चलेंगे, तो तत्व का परतीक लिखेंगे, sodium और oxygen हो जाएगा, तो यहां पर से हो जगता है, sodium की है, यह oxygen की से हो जगता है, फिर दोनों को cross multiply करेंगे, तो sodium oxide का formula जाएगे, इसी प्रकार aluminium chloride में, पहले हम का लिखेंगे, संकेत लिखने हमें, aluminium का संकेत, कलोरिन का संकेत, इसकी से हो जगता है, और फिर कलोरिन की से हो जगता है, फिर हम दोनों तत्वों को साथ-साथ लिखेंगे, से हो जगता निचे लिखेंगे, cross multiply करेंगे, तो यह आजाएगा, हमारे पास aluminum tricolide का, ऐसी sodium sulfide का, sodium का संकेत कितना है हमारे पास, na sulfide का कितना है, से हो जगता दोनों की एक और दो, फिर इस तरह से लिखना हमें, cross multiply करके लिखेंगे, तो na to s हो जाएगा, इसी प्रकार magnesium, hydroxide का formula बनेगा, magnesium का संकेत का है, mg, hydroxide का क्या है, o, magnesium की सो जगता कितनी है, 2, और hydroxide की सो जगता कितनी है, minus 1, लेकिन यहाँ आप हम positive ही लेके चलते है तो इसके निचे दो आ जाएगा, इसके निचे एक आ जाएगा, तो formula क्या बनेगा, mg, o, s2, टीक है, आप question number 8, निमलिक सुत्रों द्वारा पर्देशित, योगिकों के नाम लिखी, देखिए जब इस तरह के question होते हैं, और सिरफ हमें नाम लिखने होते हैं, तो उसमें सिर calming to chloride, तो क्या बनेगा? calcium, colacia, अगे का है, हमारे पास? potassium, और sulphate, तो क्या बनेगा? potassium, sulphate, K, K से potassium, NO3 काता है, naitrate, तो potassium, nitrate बने गया, अगे का है calcium, carbonate, तो calcium, carbonate, तो ापके सामने टेबल लज़ी, इस तरह से योगिका नाम लिखेंगे, योगिका नाम यह ऑग गया, और इसक ह sigui तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं कि नेक्स वसन् केsакनिक को कि से किसी योगिक को हम आसानी से लिख सकते हैं उसकी जानकारी ले सकते है और योगिकों के सब्दों में नाम लेकर नहीं किया जाथा जैसे याल्सियम कोलोराइड है हमें इतना बड़ा लिखने की जूरूरत नहीं है तो यह सिंपल लिखेंगे C, A, C, L2 लिखतेंगे तो ये calcium chloride हो जाएगा ऐसी मालो पानी लिखना है पानी के जगा हम लिखेंगे H2, ये हो गया उसका रिशायनिक संकेत हो जाएगा next point देखी ये फर्मानुमन में कितने प्रमानु विद्यमान होगे, देखी प्रमानुमन की संक्या हम ये ही से गढ़ेंगे H2S है, तो hydrogen में H2 तो दो हो गए प्रमानु टोटल और sulfur में कितना है, एक तो टोटल कितने हो गए, तीन इसी प्रकार हम लेंगे PO4 में potassium जो हमारा आयन दियागा तो P में तो कितना है, एक है और oxygen में ये आप देखें कितने हैं, चार तो टोटल कितने हो जाएंगे, पांच तो प्रमानु हमें गिनने है, जितने उसके साथ अंक लगें, उसी की संक्या हो जाती है उसकी प्रमानु में तो इस नाम का हो जाएगा इस तरह से combination, अब निकालते हैं हीट्रोजोन के ये यहाफ दो तो दो आज आज आएगा और oxygen का द्रामान कितने हैं, 16 गुणा दो बद्टीस हो जाएगा ठीक है ना, इसके बाद chlorine कितने हैं, दो तो दो आगा पहले और कलोरेन का द्रहमान कितना है 35.5 दुनों को गुणा करें कितना का इकातर यू इसके बाद देखें CO2 CO2 में दो चीज़ा है हमारे पास एक तो कार्बन और एक उक्षिजन तो दुनों का अलग अलग जोड़ेंगे कार्बन का कितना है 12 पाल ऑक्षिजन कितना है दो और इसका द्रहमान कितना होता है देखें यह लिए हमने 32 होता है तो यहां से 16 गुणा दो जाएगा तो टोटल कितना हो गया 44 हो जाएगा इसी परकार देखें मिथेन में भी दो है तो पहले कार्बन जोड़ेंगे कार्बन क drag蟨 आते हैं यहार इसना के तो डिल्वावर्वान किकने होता है यहाई तो टोटल कितना सोगρεँ के इसी परकार conta चbuat एक किसी कितनी जोग और ले रह mulheres 2-3 पहले मिर देखिस मिरमान कितना हैども बार बार तो बार अगयेमारे पास थीक है न क्या करते हैki हाइड्रोजन कितने है यहां पर 6 दी गी है तो 6 और हाइड्रोजन का दुर्मान कितने हैं देगे बार-बार यूज कर रहे हैं तो एक गुणा एक तो दुनों को जोड़ेंगे गुणा करके तो कितना गया तीस आज़ेगा हमारे पास ठीक है न? next में हमारे पास NH3 में भी दो है एक sodium सोरी एक तो nitrogen और nitrogen कितनी है एक तो उसका दुल्भान सिर्फ 14 होता है पलस में hydrogen कितनी दीगी है तीन और hydrogen का एक तो 17 यू हो जाएगा इसके बाद देखिंगी CH3 इसमें कितने हैं हमारे पास C हो गया, H हो गया, और O हो गया, और फिर H हागा, दुबारा आगे न, तो इन काम सब का जोड़ करेंगी, थिए न, तीन योगी और एक योगी, चार होगी न, एक योगी और तीन यह खी चार, इसलिए चार गुना में एक आदेगा, और फिर हमारे पास आ गया, O, ओक्सिजन का कितने हैं, हो डा, टोटल कितना आदेगा हमारे पास, 32, 32, क्वेसन नमबर बारा देखी निमलिक्त योगिकों के सुत्र एकाई द्रहमान का प्रिकलन कीजिए जैसे जिंक उक्साइड, सोडियम उक्साइड और पोटेसियम कार्बिनेट दिया गया है जिंक का प्रमानु द्रहमान दिया गया है सोडियम का दिया गया है और जितने मेमार इसमें कितने होगा जींक और ऑक्सायड तो जींक एक गुसट हो जाएगा यह 151, कितने एक गुणा में 16 सेम जैसे अमने पिछला क्वसंद किया है तो दुन्हों को जोड़के टोटल कितना गया एकास हमारे पास आ गया अब एन एटू ओ अब सोडियम कितनी है दो तो दो आ गया पहले और सोडियम कितनी होता है तेईस गुणा दो हो जाएगा इसी परकार ऑ दो और सी कितना है एक औरो कितना है तीन इसमें देखने है अनु कितने अनु की मातरा देखेंगे न तो पोटेसियम दो है तो इसलिए दो गुणा उन्तालिस हो जाएगा और इसके वाद कार्बन एक है तो गुणा बारा हो जाएगा ओक्सिजन कितनी है यहां पर तीन तीन इन गुणा सोड़ा जाएगा तो तिनों को जोडने से हमारे पास बने गया 138 यूज question number 13 यदि carbon प्रमानु के एक तो यहां पे कितने होगे मोल में इसका मतलब क्या हुआ 6.02 गुणा 10 की सकती तेईश पर मानू कार्बन का दिनमान की तनों के बारा ग्राम हो गया और एक के कितना आजेगा जैसे मैथ के स्वाल करते हैं बटे में आजेगा ये तो भाग करने से हमारे पास कितना गा 1.993 गुणा 10 की सकती माइनिस तेई ग्राम किस में अधिक प्रमानू होंगे 100 ग्राम सोडियम अत्वा 100 ग्राम लोगा परमला हैफिय तोगा और सोडियम का एन दोता है दोनों का प्रमानू दुर्यवान भी दिया क्या है सोडियम का कितना है 23 और फेरस का कितना है 56 बिल्कुल असान हम दोनों का निकालेंगे पहले निकालेंगे sodium का और फिर निकालेंगे iron तो पहले हमें molar द्रहमान पता हो ना थी तो यहां पे तेज दिया गया है और यह 56 यहीं से हम स्वाल करेगे देखिए एक्जेक्टली जो sodium का molar द्रहमान कितने होता है 22 ग्राम होता है यहां पे तेज दिया गया तो हम यहां पे 22 यूज़ करेंगे 22 ग्राम होता है और एक मोल में कितने प्रमान होता है याद रख लिजी एक मोल में इस तरह के स्वाल करने के लिए आपको यह दो चीज़े ताहिए एक तो मोलर द्रहमान और एक प्रमान होता है इसके बाद 23 ग्राम उसने दिया गया है 23 ग्राम सोड़ में प्रमानों की संख्या कितने जितनी यह है और एक ग्राम में कितनी हो जाएगी चेज़े दस्मलो 0-2-2-2-10 की सक्ती पटे 23 आदेगी यह बटे आगा जैसे मैट के स्वाल करते हैं जादा में दिये गए और कम ही निकालने तो हम भाग करते हैं तो निकालने हैं 100 ग्राम में तो ग्णा में हमने कितने कर दिया शो ग्राम तो भाग करने गुणा करने चाह गया चपवीश पॉइंट ठारा गुणा दस की सकती तेज इसी प्रकार करेंगे लोहे का मोल द्रेमान कितने है चपपन ग्राम और एक मोल में कितने होते है चे दस में लो जीरो दो दो गुणा दस की सकती तेईस होते हैं फिर सेम ऐसे 56 ग्राम लोए में प्रमाणों के संके कितनी होती है ये एक ग्राम में कितनी होगी बटे में 56 ग्राम में कितनी होगी गुणा में 100 तो अनसर कितना आगया 10.75 गुणा में 10 की सकती तेज तो यहाँ पे ये कितना है 10.75 और वो कितना है देखें जहां पे 26.18 तो इस तरह हम कह सकते हैं दोनों को यह दि देखें तो 100 ग्राम सोडे में 100 ग्राम लोए के पेक्सा अधिक परमानूं होंगे तो यह था हमारे पास आज का वीडियो जिसमें हमने आज टेक्स्वल क्वेशन की हैं जो पार्ट के बीच बीच में कुशन होते हैं नेक्ट वीडियो में हम लेंगे अभ्यास के प्रशन उत्तर तो चलते हैं नेक्ट वीडियो के लिए तब तक लेते हैं थोड़ा सा इजाज़त आप से जय है